आगच्छन्तु विद्यार्थिनः व्याकरणं पठामः और व्याकरण में हम चर्चा किसकी कर रहे हैं बच्चों? प्रत्ययों के बारे में। इससे पहले हम कृदंत प्रत्ययों का अध्ययन कर चुके हैं। आइए तद्धित प्रत्ययों का अध्ययन करते हैं और उसका भाग प्रथम है तद्धित प्रत्ययानां सामान्य परिचय, यानी तद्धित प्रत्ययों का हम सामान्य परिचय जानेंगे। इसके अलावा दो प्रत्ययों का हम इस भाग में अध्ययन करेंगे, तरप तम प्रत्ययश्च, यानी तरप और तम प्रत्ययों का। आइए देखते हैं बच्चों तद्धित प्रत्यय क्या होते हैं। जैसे कृदंत प्रत्ययों में हमने धातु के बाद में जो प्रत्यय लगते थे वो क्या कहलाते थे? कृदंत प्रत्यय कहलाते थे। लेकिन शब्दों के बाद में अर्थात तद्धित प्रत्यय संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण प्रातिपदिकों में लगाए जाते हैं। यानी धातु के अलावा जो संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण यानी शब्द शब्द आ गए, जबकि कृत प्रत्यय का प्रयोग सदैव धातुओं से होता है। तद्धित प्रत्यय वाले शब्द तद्धितांत कहलाते हैं, यानी तद्धित जिनके अंत में है वो तद्धितांत होते हैं। उसी प्रकार से इन तद्धितांत शब्दों के रूप प्राय सभी विभक्तियों एवं तीनों लिंगों में चलते हैं प्यारे बच्चों। आगे कहा है किंतु तल प्रत्यांत शब्द सदैव क्या होता है? स्त्रीलिंग में होता है। और जबकि तव जो प्रत्यय होता है उसके नपुंसकलिंग में चलते हैं। और आगे इनका तल और त्व का भी हम अध्ययन करेंगे तथा कुछ तद्धितांत अव्यय रूप में भी होते हैं बच्चों। आइए देखते हैं तद्धित प्रत्यय लगाने से शब्द रूप में निम्न परिवर्तन होते हैं। जो प्रत्यय इत यानी इसकी इत की इत संज्ञा होगी, क की इत संज्ञा होगी, वो क्या कहलाता है? कित, अर्थात जिनके आदि में यकार, णकार और ककार की संज्ञा होती है। जैसे अण प्रत्यय में जो उसमें प्रथम स्वर की वृद्धि होती है। अब न नकार नित हो गया, ये नकार में न की संज्ञा हो गई, इसलिए ये क्या हो गया? नित। जो उसमें प्रथम स्वर की क्या हो जाती है? वृद्धि होती है तथा अंतिम स्वर ए, आ, ई या ई का लोप हो जाता है, यानी भय संज्ञा हो जाती है। उसकी क्या हो जाती है? भय संज्ञा, भय संज्ञा हो जाती है। यचि भम से भय संज्ञा होकर यस्यति से इन स्वरों का लोप हो जाता है प्यारे बच्चों। उसी प्रकार से यदि शब्दांत उ या उ हो तो उसका क्या हो जाता है? गुण होकर अयादि संधि हो जाती है। इसी तरह ओकारांत तथा औकारांत शब्दों में तद्धित प्रत्यय होने पर भी अयादि संधि होती है बच्चों। आगे देखते हैं तद्धित प्रत्यय लगाने से जिन अर्थों का द्योतन होता है उनका वर्गीकरण अलग अलग वर्गों में किया जाता है। जैसे मतवर्तीय, यानी जिनमें मतु प्रत्यय का अर्थ निकले, मतवर्थीय किसे कहते हैं? जिनमें मतु प्रत्यय का अर्थ निकले। उसी प्रकार से अपत्यार्थ, जिसमें अपत्य यानी संतान का अर्थ निकले। उसके अलावा समूहार्थ, जो समूह बताए, जो समूह बताए। इसके अलावा जो संबंधार्थ, जो संबंध बताए। इसके अलावा भाववाचक, जो भाववाचक शब्द हो, जो भाववाचक शब्द हो। इसके अलावा क्रिया विशेषणार्थ, जिसमें क्रिया विशेषण अवयव बने हो। तो इस प्रकार के ये होते हैं। आइए देखते हैं आगे तरप प्रत्यय। अब हम एक एक प्रत्यय का अध्ययन करने जा रहे हैं बच्चों। ये सामान्य परिचय था इन प्रत्ययों का, और इसमें आगे हम और भी इनका डिटेल से जब प्रत्ययों का अध्ययन करेंगे तो इनको सबको हम समझा देंगे, उदाहरणों से अच्छे से समझ में आता है, ऐसा मेरा विश्वास है बच्चों। तरप प्रत्यय, और तरप प्रत्यय क्या होता है, जिससे किसी दो व्यक्तियों में से किसी एक को श्रेष्ठ बताना हो ना, दो में से किसी एक को श्रेष्ठ बताना हो तो वहां तरप प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है। जैसे सोहन है मोहनाथ पटुत्तर है, यानी सोहन मोहन से होशियार है, पटुत्तर है, बुद्धि। और जहां दो की तुलना में एक की विशिष्टता अथवा अधिकता प्रकट होती है वहां तरप प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है। इस प्रत्यय का प्रयोग प्राय विशेषण शब्दों के समान होता है। तरप प्रत्यय के अंतिम प, यानी जो अंतिम प है कि संज्ञा और लोप हो जाता है, केवल तर शेष रहता है बच्चों। उसी प्रकार से तरप प्रत्यांत शब्द पुल्लिंग में राम, स्त्रीलिंग में रमा और नपुंसकलिंग में फल के समान चलते हैं बच्चों। आइए अब लघु में हमने क्या जोड़ दिया, तरप प्रत्यय जोड़ दिया, त र प। अब इसमें त प की संज्ञा हो गई, क्या बना, लघुत्तर है। स्त्रीलिंग में लघुत्तरा, बहुत सरल है ना, लघुत्तरम, यानी सोहन है मोहनाथ लघुत्तर है, यानी सोहन मोहन से छोटा है। गुरुत्तर है, उसी प्रकार से गुरुत्तरा गुरुत्तरम। कृष्तर है यानी पतला, कृष्तर है कृस्तरा कृस्तरम। दृढ़तर है दृढ़तरा दृढ़तरम। मधुरतर है मधुरतरा मधुरतम। पटुतर है पटुत्तरा पटुत्तरम। कुशलतर है कुशलतरा कुशलतरम। निपुण निपुणतर निपुणतरा निपुणतरम। श्रेष्ठ श्रेष्ठतर श्रेष्ठतरा श्रेष्ठतरम। निकृष्ट निकृष्टतर निकृष्टतरा निकृष्टतरम। मृदु मृदुतर मृदुतरा मृदुतरम। जड़ जड़तर जड़तरा जड़तरम। ऋष्व ऋष्वतर ऋष्वतरा ऋष्वतरम। दीर्घ दीर्घतर दीर्घतरा दीर्घतरम। कृष्ण कृष्णतर कृष्णतरा कृष्णतरम। उसी प्रकार से शुक्लतर है, महत्तर है, कनिष्ठतर है, वरिष्ठतर है। तो इस प्रकार से हम इनको तीनों लिंगों में बना सकते हैं बच्चों। अब क्या है, तरप प्रत्यय दो में से किसी एक को श्रेष्ठ बताने के लिए किसका, किस प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है, तरप प्रत्यय का। लेकिन बहुतों में से, यानी बहुत सारे लोगों में से किसी एक को श्रेष्ठ बताया जाए तो वहां क्या होता है, तम प्रत्यय होता है। जैसे मैंने कह दिया कि सबसे कनिष्ठ तम है, यानी इससे छोटा कोई है ही नहीं। इसके अलावा मैंने कह दिया महत्तम, समापवर्तक आता ना हमारे गणित में, महत्तम यानी महा, सबसे बड़ा, इससे बड़ा कुछ है, है ही नहीं। और कह देते हैं लघुत्तम यानी इससे छोटा कुछ है, है ही नहीं। तो जहां बहुतों में से अनेक वस्तुओं की तुलना में एक की विशेषता अथवा अधिकता दिखाई जाती है या न्यूनता दिखाई जाती है तो वहां तम प्रत्यय का प्रयोग होता है बच्चों। यानी बहुतों में से किसी एक को या तो सबसे छोटा या सबसे उसका काम है वो उससे नीचा है ही नहीं या उससे ऊंचा है ही नहीं, यानी बहुतों में से किसी एक को और सब सबसे ज्यादा नंबर देने हो या सबसे कम नंबर देने हो, मान लो अपने समझने के लिए मैं ये उदाहरण दे रहा हूं बच्चों। तो तम प्रत्यय का प्रयोग विशेषण शब्दों के समान होता है। तम प्रत्यय के अंतिम पै की संज्ञा हो जाती है और लोप हो जाता है, केवल तम से स्पष्टता बच्चों। तम प्रत्यांत शब्दों के रूप पुल्लिंग में राम, स्त्रीलिंग में रमा, नपुंसकलिंग में ज्ञान के समान चलते हैं। आइए देखते हैं। अब जैसे लघु में तमब जोड़ेंगे तो क्या बनेगा? लघुत्तम। स्त्रीलिंग में लघुत्तमा, नपुंसकलिंग में लघुत्तमम, यानी सबसे छोटा। गुरुत्तम है गुरुत्तमा गुरुत्तमम। उसी प्रकार से दीर्घ यानी इससे बड़ा है ही नहीं कोई, दीर्घतमा दीर्घतमम। इससे पतला है ही नहीं कोई, कृशतम है कृशतमा कृशतमम, यानी कृष्णतम बाल बालक अस्ति, यानी इससे बहुत पतला बालक है, इससे पतला कोई ही है ही नहीं। कृष्णतमा बालिका अस्ति, यानी इससे पतली बालिका कोई है ही नहीं। और किस कृष्णतम तो दृढ़तम है दृढ़तमा दृढ़तमम, यानी दृढ़ में तमब जोड़ेंगे तो दृढ़तम है दृढ़तमा दृढ़तमम। उसी प्रकार से मधुरतम है, यानी ये इतना मधुर है कि इससे ज्यादा मधुर कोई है ही नहीं, मधुरतम, ये इतनी मधुरतमा है कि इससे ज्यादा कोई मधुरतमा ही नहीं है। और ये मधुरतमम फलम अस्ति, एतत् मधुरतमम, यानी इससे मीठा कोई फल है ही नहीं। पटुत्तम है पटुत्तमा पटुत्तमम। उसी प्रकार से बच्चों कुशल यानी कुशलतम है कुशलतमा कुशलतमम। निपुण निपुणतम है निपुणतमा निपुणतमम। निकृष्ट है निकृष्टतम है निकृष्टतमा निकृष्टतम, यानी इससे निकृष्ट कोई है ही नहीं। मृदु मृदुतम है, यानी इससे मीठा कोई है ही नहीं, मृदुतमा मृदुतमम। जड़ जड़तम है जड़तमा जड़तमम। उसी प्रकार से महत्तम महत्तमा महत्तमम। तो कहने का तात्पर्य यह है बच्चों, यानी जो बहुतों में से किसी एक की विशेषता अतिशय यानी बहुत ज्यादा बताई जाए तो वहां तम प्रत्यय, और दो में से किसी एक की विशेषता बताई जाए तो वहां तरप प्रत्यय होता है। तो इस प्रकार से बहुत सरल प्रत्यय है ये तरप और तमप, दोनों आपके अच्छे से समझ में आए होंगे। इसी आशा के साथ में हम अगले प्रत्ययों के साथ में फिर मिलते हैं। धन्यवाद, नमो नमः।